साल 1984 भारत की प्रधानमंत्री इंद्रा गांधी हार गई एक हट से हार गई और हट किसका एक देश के ब्रदर लीडर की दूसरी पत्नी का नाम साफिया फरकश जिसे हुक्म मिला था कि अगर तुम अपनी बात नहीं मनवा पाई तो वापस मताना मजबूरन इंद्रा गांधी को निमंत्रन स्वीकार करना पड़ा अप्रेल 1984 में जब इंद्रा गांधी त्रिपोली एरपोर्ट पर पहुँची तो अगवानी के लिए ब्रदर लीडर खुद मौजूद था ब्रदर लीडर यानी मौमार गद्दाफी उसमें इंद्रा गांधी के स्वागत में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी थी पलक पांफले बिछा दिये रेड कार्पिट बिछा दिये अगवानी खत्म हुई मीटिंग शुरू हुई और इसमें गद्दाफी ने अपने हट के पीछे का राज जाहिर कर दिया वो भारत से न्यूक्लियर टेक्नॉलजी चाहता था एटम बम बनाना चाहता था लेकिन इंद्रा गांधी ने इससे साफ इंकार कर दिया दौरा खत्म हो गया गद्दाफी को अगर परमानू तकनीक मिल जाती तो वो क्या करता ये किन्तु परंतु और आशंकाओं के दाइरे में रह गई बात है पर सवाल आता है कि गद्दाफी कौन बेदूइन कबीले का एक लड़का जिसके पिताब बक्रियां और उंट चराय करते थे और बाद में गद्दाफी ने पूरा मुल्क चरा दिया रक्तहीन करांती करने वाला 27 साल का अफसर जिसने पूरा शीश महल खून की बुनियाद पे टिकाया था जो कभी पुरानी फॉक्स वेगन कार में अकेले सफर किया करता था लेकिन बाद में आयाशी का सिंबल बन गया जिसने अपने लिए करनल इमामों का इमाम और अफरीका का शेहनशा जैसी उपाधियादारन की लेकिन अमरीका की नजर में वो मिडल इस्ट का पागल कुट्ता था वो जो खूबसूरत अंग रक्षकों से घिरा रहता था और सबसे ज़ादा यही तस्वीरें उसके बारे में वाइरल होती थी गदाफी ने 42 साल तक लीबिया का शासन चलाया जब तक वो कुरसी पर रहा उसे चुनोती देने वाला कोई नहीं था जिसने कोशिश की उसे हमेशा के लिए गायब कर दिया गया लेकिन फिर एक दिन पढ़ोस के त्यूनीशिया में एक आग भड़की पहले एक व्यक्ति के शरीर पर और फिर पूरे देश में और उसके बाद समूचे मिडल इस्ट में दिसंबर 2010 में ट्यूनीशिया में नगर निगम की अधिकारियों ने मोहमद बजी जी का फल का ठेला जब्त कर लिया जब वो छुडाने दफतर गया तो बुरी तरह दुतकारा गया गुसे में उसने खुद को आग लगा ली गटना का वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो थे पिद्रोह का ये ताप लीविया भी पहुंचा जनता गदाफी को हटाना चाहती थी पर गदाफी इसके लिए तयार नहीं था उसने प्रदर्शन कारियों को धंकी दी एक तर्म का इस्तमाल किया जैंगा जैंगा हिंदी में मतलब होता है गली-गली उसने चेताया कि वा अमरीका था अमरीका को लग रहा था कि ये मिडल इस्ट में जो असंतोष भड़क रहा है इसके सहारे वो इन तमाम देशों में फाइनली लोकतंत्र को लाने में सफल होगा पर अमरीका हमेशा की तरह असफल रहा नेटो की इंट्री लीबिया में हुई नेटो ने गदाफी के ठिकानों पर हमले शुरू कर दिये अक्टूबर 2011 तक उसका आखरी किला ढह चुका था गदाफी को रेगिस्तान बहुत पसंद था जब भी परेशान होता रेगिस्तान में बने टेंट में दिन भर रहता अपने कभीले के लोगों से मिलता उस दिन भी वो रेगिस्तान मे हुए थे वो खौवजदा था सिर्ते के पास रेगिस्तान में एक पाइप में छिपकर बैठा था पर विद्रोहियों ने इसे खोज निकाला और पीट-पीट कर कतल कर दिया सिर्ते शहर 42 सालों के ताना शाही शासन के अंत का प्रतीक बन गया और यही सिर्ते 11 बरस बाद ए अपने लडाके लेकर दूसरे के गड़ में घुस गए और दूसरे को कुर्सी से हटाने की कोशिश के नतीजा वो नाकाम रहे आज हम जानेंगे लीबिया में दो परधान मंतरी क्या कर रहे हैं मुअमार गद्दाफी के जानने के बाद लीबिया के हालात क्या है और क्या वापस पटरी पर लॉट पाएगा नमस्ते मेरा नाम सौरब दिवेदी है और आप ललन टॉप का अंतर राश्ट्री प्रसंगों से जुड़ा रोजाना का कारिक्रम दुनियादारी देख रहे हैं दुनियादारी के एस एपिसोड के स्पॉंसर है आडियो बुक का प्लेक्टफरम कुकु एफेम जिसका प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेंगे तो 50 फीसदी की छूट मिलेगी उसके लिए आपको कोड डालना होगा यह चूट पहले 500 यूजर के लिए जाधा जानकारी डिस्क्रिप्शन में अब बात गदाफी के बाद के लीबिया और वहां चल रहे सिविल वार की पर उसके लिए पहले बैग्राउंड समझे दुनिया के नक्षे पर लीबिया उत्तरी अफ्रीका में पढ़ता है इजिप सुडान, चाड, अलजीरिया, नाइजर और ट्यूनिशिया उसके पडोसी हैं एक जमाने में यहां सिकंदर का शासन रहा जूलिय सीजर के समय रोमन का कबज़ा रहा सात्वी सदी में इसलाम का उदे हुआ तो उन्होंने अपना प्रचार प्रसार शुरू किया तब तक रो बीलों ने रोमन्स को बाहर निकाल दिया, पंद्रा सो ग्यारा में ये इलाका ओटुमन सामराज जिखे अधीन आ गया, कई सदियां भी थी, 1911 में इटली के एंट्री हुई, और 1920 के दशक में बेनिटो मुसोलनी इटली का प्रधानमंत्री बना, उसने लीबिया में खूब कंट्रोल में चाहता था, तकरार पूरे नौबरस चली, और फिर 1951 में सयुक्त राष्ट ने प्रस्ताव पार कर लीबिया को आजाद घूशित किया, इद्रिस युनाइटिट किंग्डम आफ लीबिया के पहले राजा बनाए गए, इन्हें इटली के राज में विद्रोह क कच्चा तेल मिला, और इसके बाद खेल बदल गया, इद्रिस ने अब तक अपनी वफादारी बखुबी साबित की थी, उन्होंने इसे आगे भी जारी रखा, पश्मी कंपनियों को ओने पोने दाम पर तेल बेचा, लेकिन इस लूट के बावजूद लीबिया के पास जाहरे गुस्सा पनपेगा, पर विद्रोह करना मना था, क्योंकि सजा एक थी, मौत, इसी आक्रोश और घुटन के बीच, किंग इद्रिस इलाज करवाने तुर्की गए, इधर दूसरा और आखरी निर्वासन अब उनका इंतिजार करने लगा, और कयामत की वो रात आई 31 37 अगस्त 1979 को, रात के ढाई बजे, ऑपरेशन जरूसलम शुरू हुआ, लिबिया के दूसरे सबसे बड़े शहर, बेंगाजी की बरका चावनी में गदाफी के एंट्री हुई, अफसरों पर हतियारत आने गए, चावनी के अफसरों ने हाथ खड़े कर दिये, सरेंडर का सं केत दे दिया, बिना खून बहाए, बेंगाजी, गदाफी के कबजे में आ चुका था, तब तक उनके दूसरे साथी, बेंगाजी और राजधानी त्रिपोली के रेडियो स्टेशन, एरपोर्ट, एंट्री, एंटी एरक्राफ्ट बैटरीज पर कबजा जमा चुके थे, 1952 में एजिप्ट में गमाल अबदेल नासिर के नेतरत में ऐसे ही फ्री ओफिसर्स के गुट ने राजशाही समात की थी, गदाफी ने तख्ता पलट की इस खबर को रेडियो पर सुना था, वो नासिर से काफी प्रभावित था, इसलिए उसने अपने सीक्रिट ग्रूप का नाम भी फ्री ओफिसर्स मूवमेंट रखा, इस ग्रूप में शामिल सेनको ने बाद में लीबिया में सरकार चलाई है, हलाकि इन में से भी कुछ बाद में बागी हो गए, गदाफी के खिलाफ हो गए, उन्हें बुरी तरह को चल दिया गया, इनी में से एक था खलीफा हफ फ्री ओफिसर्स मूवमेंट के कोल ग्रूप में गदाफी से नस्दीकी भी रही, फील्ड मार्शल का दर्जा भी मिला, लेकिन 1978 का साल आया और लीबिया और चाड का जब जगला शुरू हुआ, तो ये लड़ाई चार फेज में चड़ी, और इस लड़ाई में हफ्तार ली फाह हफ्तार, ये खबर कदाफी तक पहुची, पर उसने क्या किया, अपने ही सैनकों और पुराने से पसालार को पहचाने से इंकार कर दिया, कहा कि हमारे लोग नहीं, हफ्तार को वफदारी का ये सिला रास नहीं आया, जब हफ्तार कैट से आजाद होकर अमरीका गया, तो 2011 के अरब स्प्रिंग में वो देश लोटे, उन्होंने विद्रोहियों के एक धड़े की कमान समहली, गदाफी की मौत के बाद लेकिन वो अचानक गायब हो गए, वापसी कुछ बरस बाद हुई, फरवरी 2014 में, उन्होंने चुनी हुई संसद जनरल नेशनल कॉंग्रेस के खड़े होने का एलान किया, यह जनरल नेशनल कॉंग्रेस यानि जी एनसी 2012 में बनी थी, लेकिन चुनी हुई सरकार समस्याओं को सुल्जाने में नाकाम साबित हो रही थी, देश भर में आतंकी हमले हो रहे थे और विद्रोही गुट आपस में लड़ रहे थे, यानि इगनिटी की शुरुवात की, लीबियन नेशनल आर्मी यानि एलने के साथ मिलकर उन्होंने आतंकी संगठनों के खिलाफ लड़ाई छेड़ दी, अगस 2014 में हाउस आफ रेप्रेजेंटेटिव ने जनरल नेशनल कॉंग्रेस को रिप्लेस किया, और उन्हें नेशनल आर्म जगडे थे, प्रभुत्य के जगडे जो रुकने का नाम नहीं ले रहे थे, 2015 में यूएन ने हाउस आफ रेप्रेजेंटेटेव और जेंसी के प्रतनिदियों के बीच सुलह करवाई, समझोता हुआ, और फिर गवर्मेंट आप नैशनल एकॉर्ड यानि जीने की स्थापन हुई, इसमें तोबरूक में स्थित हो आर और त्रिपोली में स्थित जीने दोनों को रेप्रेजेंटेशन मिला, पर लडाई सारभौम अधिकार की थी, कोई टोकला बाटने के लिए हिस्सेदारी के लिए तैयार नहीं था, इस वज़े से यूटी गवर्मेंट बनाने में कभी सफलता नहीं मिल पाई, दोनों ने अपने अपने सेंटरल बैंक बनाए हैं, उनके पास अपने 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 अलाके में तेल की कुए हैं, और पूरी ललाई दरसल तेल की कमाई की एर्दगिर्द ही गूम रही है, और इन सब के बीच पिस रही है आम जनता, क्योंकि उन्हें अभी तक एक ढंकी एकिकरत सरकार नहीं मिली है, लीबिया में बन्यादी चीजों की भारी कमी है, शहर तहस नहस हैं, लोग देश छोड़ कर पलायन कर रहे हैं, अवे तरीके से योरोप जाने की कोशिश कर रहे हैं, समंदर में भी लीबिया के शर्णार्थियों की मौत की घटनाएं आप अक्सर सुनते हैं, ये हैं लीबिया के हालाद, वहाँ पर जनता की करांती को हाईजैक कर अंकार और लूट की लडाई में बदल दिया गया है, इन सब के बीच दिसंबर 2021 आता है, राष्टपती चुनाओ की तारीक ते होती है, और इसके एक महिने ब जारों ने दाविदारी पेश की जिनको लेकर नाराजगी कायम है, जैसे कि मुअमर गदाफी का बेटा सैफ उल इसलाम गदाफी, खलीफा हफ्तार के नाम को लेकर भी आपती थी, जब बात नहीं बनी तो चुनाओ को पहले एक महिने और फिर अनिश्चित काल के लिए ता काम है, एचवार ने अपना प्रधान मंत्री भी न्युक्त कर दिया, फतही बशागा को, फतही लीबिया के ग्री मंत्री रह चुके हैं, दिसम्बर 2021 के चुनाओं से पहले उन्होंने खलीफा हफ्तार से हाथ भी मिला लिया था, फतही की न्युक्ती से लीबिया में अब द प्रधान मंत्री फतही ने अपने लडाकों के साथ राजधानी त्रिपोली पर हमला किया, उन्होंने त्रिपोली पर कबजा करने की कोशिश की, पर वो 19 साबित हुए, दबेबे की सेना ने फतही के लडाकों को पीछे धकेल दिया, फतही अब सिर्ते शेहर में अपना ठिक काना बनाने की बात कर रहे हैं, वही सिर्ते जहां कदाफी की कहानी का अंत हुआ था, जानकारों की माने तो ये जीत दबेबे और यूएन को मनोबल देगी, उन्हें खलीफा हफ्तार और तोब्रूक में बसी सरकार पर बढ़त मिली है, दबेबे फिलाल कारवाहक प्रधान संभावना है कि वे कुर्सी पर कबजे की लडाई से हमेशा के लिए पीछे हट जाए, लीबिया के संसाधनों पर कबजे का लालच लंबा चलने वाला है, देश भले ही मानासन इस्तिती में हो, लेकिन वो पश्मी देशों के प्रयोगों का जीवन तो धारन बना रहेगा, उधारन इस बात का कि लोकतंत्र की आमद बंदू की नली से नहीं होती, ऐसे में अजरबेजानी कारिकरता और फोटो पत्रकार का एक तंज याद आता है, पश्मी देश इराग पर हमला करते हैं, लीबिया का तानवाना बिगार देते हैं, यमन और सीरिया में बेमतलब टा अब सुर्खियों की बारी है, पहली सुर्खी अफगानिस्तान से है, तालिबान सरकार ने हुमेन राइट्स कमीशन को भंग कर दिया है, वज़े क्या बताई, तालिबान के प्रवक्ता इनाम उल्ला समन गनी ने कहा कि हुमेन डाइट्स के लिए और भी डेपार्टमेंट स अलग से कमीशन की जरूरत नहीं है, तालिबान ने 15 अगस 2021 को काबूल पर कबजा किया था, 20 बरस बाद सत्ता में वापसी हुई थी, तालिबान चुनावायोग और मिनिस्ट्री फॉर विमेन अफेर्स को पहले ही बंद कर चुका है, पिछले हफते तालिबान ने पहला साल हथ हुए अफगान नाग्रिकों का डीटर रखता था, उनके घरवालों को मुआवजा दिलाने की कोशिश भी करता था, तालिबान की वापसी के बाद कमीशन की कई अधिकारी पहले ही देश छोड़कर भाग चुके थे, तालिबान ने पहली बार 1996 में सत्ता हासल की थी, उ तालिबान को काबुल से भगा दिया था, लड़ाई 20 साल चली, आखिर में अमरीका खुदी भाग गया, तालिबान ने दावा किया कि वो पुरानी गलतियों को इस बार नहीं दोराएगा, ये भी कहा गया, कि माईला को आजादी दी जाएगी, बच्चियों को स्कूल जाने दिया जाएगा, बरबरता नहीं की जाएगी, लेकिन अब तक एक विवादा पूरा नहीं हुआ, यूमेन राइट्स कमीशन की तालावंदी से भरोसे का एक और दर्वाजा बंद हो गया, वैसे भी कोई महान आशावादी होगा, तभी तालिबान से इस तरह की उम्मीदें करेगा, आज यही एक सुर्की है, अब बारी विश्व कविता की, आज हम आपके लिए फिलस्तीनी कवी, महमूद दर्वेश की कविता लेकर आए हैं, शीरशक है, वह शांत है और मैं भी, अंग्रेजी से हिंदी में इसका अनुवाद किया है, अपूरवानंद ने, वह शा पारीदार बैगी शर्ट, और मैं पढ़ रहा हूँ जैसे कि वह शाम का अखवार, वो मुझे नजर चुराकर देखते नहीं देखता, मैं उसे नजर चुराकर देखते नहीं देखता, वह शान थे और मैं भी, वो वेटर से कुछ मांगता है, मैं वेटर से कुछ मांगता एक काली बिली हमारे बीच से गुजरती है मैं उसके रोए से हलाता हूँ तब मैं उसकी आँखों की ओर देखता हूँ, लेकिन मैं उसे नहीं देखता, मैं कैफे से निकल आता हूँ तेजी से, मैं सोचता हूँ, हो नहो वो एक हत्यारा है, या शायद वो एक रहागीर है जो सोचता हो कि मैं हत्यारा हूँ, वो डरा हुआ है और मैं भी, आज का दुन